नमश्कार स्वागत आपका हेल्थ वायर मीडिया में मैं हूँ आपके साथ आचल सनूरिया आज के इस वीडियो का टॉपिक है वर्ल्ड साइट डे क्या आपके गर में भी कोई ऐसा बच्चा है जिसे बच्चपन से ही चश्मा लग गया हो यह कफी छोटी उम्र में यह धुलना नजर आता हो दरसल यह सच में सोचने वाली बात है क्योंकि अब यह काफी आम हो गया है बढ़ती उम्र के साथ इस तरह की परिशानिया आना नॉर्मल था लेकिन टीवी स्क्रीन्स और मोबाइल फोन्स के सामने लगतार इतना समय बिताने की वज़ों से बच्चों को आँखों में ऐसी दिक्कतों का सामनाप करना पड़ रहा है वर्ल्ड साइट डे आज 10 अक्टूबर को आँखों से जोड़ी समस्तियाओं और उनके राज के बारे में अवेर्नेस फैलाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है बच्चों में बढ़ती आँखों की दिक्कतों को ध्यान में रखते हुए इस बार WHO की थीम है Love Your Eyes Kids WHO की बाने तो तक्रीबन 500 मिलियन बच्चे विटामिन A की कमी से ब्लाइंड है इसके अलावा कलर ब्लाइंडनेस, मायोपिय जैसी बिमारियों से पीडित बच्चों की गिंती भी बढ़ती जा रही है इस बारे में सुनते हैं Fortis Hospital की Ophthalmologist Dr. Parul Sharma की राए कितनी बच्चों में मायोपिय आजकल बढ़ गई है, उसके लिए क्या करें Overall एक तो screen time controlled होना चाहिए जब बच्चा screen पे है तो 2020 का rule follow करें Which means that every 20 minutes close your eyes for 20 seconds ताकि आखों की muscles को rest मिल जाए और dryness ना हो Literature ये भी कहता है कि increase outdoor activities मतलब जितना बच्चा बाहर रहेगा sun में exposure रहेगा Extracurricular activities बच्चे को encourage करिए उससे मायोपिय कम होता है जो बच्चे इंडोर जादा रहते हैं और screen पे जादा रहते हैं वो उनमें मायोपिय होने के जादा chances है तो diet, regular eye check-up, increase outdoor activities and sun exposure and controlled screen time with 20-20 rule will take good care of your eye health in children नमस्कार